चलिए अगले सबसे इंपॉर्टेंट सवाल के ऊपर चलते हैं कि हमें चाहिए क्या stock market में काम करने के लिए। आपको चाहिए बेसिक केवाईसी। किसी भी बैंक में जाते हैं, खाता खोलते हैं, केवाईसी करनी पड़ती है ना। KYC is know your client या कस्टमर। तो बेसिकली कोई भी ऑर्गेनाइजेशन आपसे केवाईसी आज की डेट में कराना पसंद करती है, मैंडेटरी है, बहुत ही जरूरी है। उसके लिए क्या है, पैन कार्ड जरूरी है, आधार जरूरी है, एक पासपोर्ट साइज फोटो होनी चाहिए, बैंक अकाउंट होना चाहिए। वही तो केवाईसी है जो आपको किसी बैंक के खाते के लिए चाहिए, तो वही केवाईसी से आप अपना डीमैट और ट्रेडिंग की शुरुआत कर सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि क्या बेहतर है, क्या एक बैंक बेहतर है या एक ब्रोकर बेहतर है, कहां पे अपने ट्रेडिंग और डीमैट अकाउंट की शुरुआत करनी चाहिए। देखिए, बैंक का काम बैंकिंग का है, उन्होंने अपनी ब्रोकिंग के डिवीजन्स को खोल के रखा है। जी हाँ, वो भी अच्छी सर्विस देते हैं, उसमें कोई शक नहीं है। पर ब्रोकर का काम बैंकिंग का नहीं है, ब्रोकर का काम है फुल फ्लेज शेयर ब्रोकिंग का। तो वहां पे आपको पर्सनलाइज सर्विस मिल सकती है, वहां पे आपको एक एज मिलने वाली, वहां पे एक एक्स्ट्रा बेनिफिट रहने वाला। तो मैं कहूंगा अगर सोचा जाए तो ब्रोकर के साथ मैं जाना चाहूंगा, पर्सनल मेरा ओपिनियन है, क्योंकि वहां मुझे पर्सनल सर्विस मिल पाएगी as a full time full fledge professional broker. Banks brokers का काम कर रहे हैं, उनका एक ब्रोकिंग का विंग है, बट जो ब्रोकर है वो फुल फ्लेज ब्रोकर है, तो मुझे वहां पे जाने में ज्यादा मजा आने वाला है। कौन कौन से ब्रोकर सबसे ज्यादा अच्छे हैं हिंदुस्तान के अंदर, मैं कुछ लिस्ट आपके सामने दे रहा हूं। जैसे जीरोधा है, बहुत अच्छा ब्रोकर है, अपस्टॉक्स जिसमें टाटा का पैसा लगा हुआ है, एंजल ब्रोकिंग आपने सुना होगा, एंजल वन जिसका नाम हो गया, स्टॉक्स कार्ट है एसएमसी वालों का, इंडिया इन्फोलाइन हो गया, आस्था ट्रेडिंग हो गया, एलिस ब्लू हो गया, बहुत सारे ब्रोकिंग कंपनीज है। कुछ के लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या किसी भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे, किसी के साथ भी जाके आप अपना अकाउंट खोल सकते हैं। आज का जमाना ऑनलाइन का है, तो क्या stock market को भी हम ऑनलाइन कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं, बिल्कुल। अगर किसी भी ब्रोकर के पास आप अप्रोच करेंगे तो सबकी ऑनलाइन एप्लीकेशन आपके गूगल प्ले स्टोर पे या ऐप स्टोर पे आपको हमेशा मिल जाएंगे। तो yes, you can trade online with any broker sitting anywhere in the country. कहीं भी बैठ के, किसी भी जगह बैठ के आप ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। बड़े बुजुर्गों ने कहा है कि stock market बड़ा खतरनाक है, तो क्या ये वाकई डेंजरस है? जी नहीं, बिल्कुल भी रिस्की नहीं है अगर आपके पास नॉलेज नहीं है। तो अगर नॉलेज है तो ये कम रिस्की हो जाएगा। रिस्की इसलिए हुआ क्योंकि मार्केट के साथ जुड़ा हुआ है। मार्केट गिरेगी, कोविड आया तो एक बहुत बड़ा रिस्क हुआ, किसी को नहीं मालूम था, मार्केट धड़ाम से गिरी। बट जो समझदार लोग थे जिन्होंने उस कोविड के बाजार के गिरने को, अपॉर्चुनिटी को समझा, तो वहां पे पैसा लगाया और लोग मिलियनर बन गए, मल्टी मिलियनर बन गए ऐसे मौकों से। तो कोई भी करेक्शन या कोई भी क्रैश एक अपॉर्चुनिटी हो सकती है अगर आपको उसकी सही नॉलेज पता है। तो risk is actually related with the knowledge. अगर आपके पास नॉलेज है तो रिस्क लिमिटेड हो जाता है या ना के बराबर हो जाता है। अगला सवाल है, is it risky? इसका जवाब पहले भी दिया हमने, it is risky only and only without knowledge. So have your knowledge properly.
चलिए बढ़ते हैं बाजार के ऊपर डायरेक्टली और समझते हैं कि आगे के सवाल क्या हो सकते हैं किसी एक नए ट्रेडर के दिमाग में। निफ्टी 50 क्या? What is Nifty 50? Nifty 50 is an index. जी हाँ, आप सबको मालूम होगा निफ्टी 50 एक इंडेक्स है which comprises of top 50 companies of India. For example Nestle, Hindustan Unilever, Reliance Industries, HDFC Bank, ICICI, Tata Motors, जितनी भी दिग्गज कंपनी है, 50 दिग्गज कंपनी, अगर इन 50 कंपनी की बात की जाए तो पूरी पूरी कंट्री का बिजनेस ये लोग संभाल रहे होते हैं। जितना काम धंधा कंट्री में हो रहा होता है ये कंपनी संभाल रही होती हैं। तो ये वो कंपनीज हैं जो निफ्टी 50 इंडेक्स को कंप्राइज करती हैं, इसी से ये इंडेक्स बनता है। अब जैसे निफ्टी 50 है वैसे ही हमारा सवाल होता है कि सेंसेक्स क्या है। Sensex is an index of BSE, Bombay Stock Exchange, जिसमें क्या है, जैसे निफ्टी में टॉप 50 कंपनीज रहती हैं, यहाँ पे top 30 companies of India BSE Sensex का पार्ट बनती हैं। नए लोगों के लिए सवाल रहेगा कि एनएससी क्या है। एनएससी हमारी एक्सचेंज है which is called as National Stock Exchange. वैसे ही ये हमारी एक और एक्सचेंज है which is called as Bombay Stock Exchange, जिसको हम कहते हैं बीएसई। गाइस आगे बढ़ने से पहले अगर वीडियो अच्छी लग रही है, वीडियो का स्टाइल अच्छा लग रहा है, अगर आपको लगता है कि एज अ Beginners आपके लिए वीडियो हेल्पफुल है तो प्लीज अभी जाके लाइक प्रेस कीजिए, उसके बाद वीडियो में आगे बढ़ेगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे ही कंटेंट आपके लिए लेके आने। आगे आने वाले कंटेंट बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही जबरदस्त होने वाले हैं। तो आपका एक लाइक मुझे ये बताएगा कि आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रहे हैं या नहीं। तो please go and like the video so that we can start ahead. सवाल आता है कि इक्विटी किसे कहते हैं, शेयर्स किसे कहते हैं। शेयर्स एक ऐसे इंस्ट्रूमेंट है जिसमें जो निवेश करता है उसके पास राइट होता है वोट करने का, प्रॉफिट्स को शेयर करता है कंपनी के और कंपनी के एसेट्स को क्लेम कर सकता है, क्योंकि वो एक शेयर होल्डर है, कंपनी के नफे नुकसान का हिस्सेदार है। इसलिए who is a share holder? A shareholder, also referred to as stockholder, is any person, company or institution that owns at least one share of a company. मतलब एक भी शेयर अगर आपने खरीद के रखा है, जस्ट वन शेयर, आपको मैंने बोला था आप 10 रुपए से कम से भी निवेश की शुरुआत कर सकते हैं, पर इसका मतलब ये नहीं है कि आप शेयर होल्डर नहीं कहलाएंगे। अगर आपने एक शेयर भी खरीद के रखा है किसी भी कंपनी का, तब भी आप उस कंपनी के शेयर होल्डर या शेयर धारक कहे जाएंगे। जी हाँ। ब्रोकर कौन है? ब्रोकर आपके बीच में एक ऐसी फर्म है, एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है, ऐसे इंटरमीडिएटरी है, ऐसा बिचौलिया है जो आपके और एक्सचेंज के बीच में काम करता है, उस दूरी को कम करता है, आपको फैसिलिटेट करता है कि आप निवेश कैसे करें एक डीमैट और ट्रेडिंग अकाउंट को खोलने के साथ साथ। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, समझते हैं और इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट्स क्या है और कौन कौन से टर्मिनोलॉजीज हैं जो आपको as a individual, as a fresher पता होनी चाहिए stock market में आने से पहले। What is a bull market? आपने सुना होगा बुल मार्केट, मतलब बुल क्या है, क्या बुल की बात कर रही है? जी हाँ, बुल रिप्रेजेंट्स करता है energy, house energy, powerful energy. Bull market situation जहां price of stock increases rapidly, मतलब अगर आप कुछ ऐसा पैटर्न देखें कि स्टॉक ऊपर की ऊपर जा रहा है, कल सौ रुपये से स्टॉक स्टार्ट हुआ, दो सौ हुआ, फिर कहीं डेढ़ सौ रुपये के आसपास आया, फिर चार सौ रुपये हो गया, छह सौ रुपये हो गया। मतलब ऐसे में अगर मान लीजिए भाव हमेशा लगातार बढ़ रहे हैं तो this type of market is called as a bull market, या इसको हम तेजी भी कहते हैं। इसी के साथ में अगला सवाल आता है कि बियर मार्केट क्या है। अगर प्राइस लगातार गिरने लगे, अगर प्राइस लगातार गिरने लगे, पहले दो सौ रुपए का भाव होता है, गिरते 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 सौ रुपए के आसपास आके कुछ भी आ सकता है। मतलब बेसिकली प्राइस अगर लगातार गिर रहा है तो this market, this falling market is called as a bear market, जिसको हम मंदी भी कहते हैं।